लोकसभा चुनाव में क्या ओबीसी वोटर गेम चेंजर साबित होगा? नमस्कार, आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा चुनावी नारा अब की बार 400 पार का है। वहीं कांग्रेस इंडिया गठबंधन की मदद से बीजेपी को रोकने की रणनीति पर काम कर रही है। इन सबके बीच देश के दोनों अहम गठबंधन ओबीसी वोटरों को खींचने के लिए पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। जानकारों का कहना है कि इस चुनाव में भी ओबीसी मतदाता गेम चेंजर साबित होंगे। एक तरफ कांग्रेस नेता राहुल गांधी बार-बार जाति जनगणना और ओबीसी का मुद्दा उठा रहे हैं। ये दावा करते हैं कि भारत सरकार में 90 सचिव स्तर के अधिकारी हैं, जिनमें सिर्फ तीन ओबीसी वर्ग से आते हैं और वे सिर्फ पाँच प्रतिशत बजट को नियंत्रित करते हैं। इसके जवाब में अमित शाह दावा करते हैं कि बीजेपी के सांसदों में उनतीस प्रतिशत यानी पचासी सांसद और उनतीस मंत्री ओबीसी कैटेगरी के हैं। तेरह सौ अट्ठावन एमएलए में से तीन सौ पैंसठ ओबीसी हैं, जो सत्ताईस प्रतिशत हैं। ये सभी ओबीसी का राग अलापने वालों से ज्यादा हैं। इतने ही नहीं, खुद प्रधानमंत्री मोदी ने लोकसभा में कहा था कि कांग्रेस के हमारे साथी बहुत चिंता जताते हैं कि सरकार में ओबीसी कितने हैं, उसका हिसाब किताब करते हैं। मैं हैरान हूं कि उन्हें सबसे बड़ा ओबीसी नजर नहीं आता है। मैं हैरान हूं कि उन्हें सबसे बड़ा ओबीसी नरेंद्र मोदी नजर नहीं आता है। कितना प्रभावशाली अन्य पिछड़ा वर्ग। इस लोकसभा चुनाव में करीब सत्तानवे करोड़ मतदाता हिस्सा लेंगे। राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि जनसंख्या के लिहाज में सबसे ज्यादा दबदबा अन्य पिछड़ा वर्ग का है, जिसकी संख्या करीब 50 प्रतिशत है। अप्रैल 2018 तक केंद्रीय ओबीसी सूची में कुल दो हजार चार सौ उन्यासी जातियां शामिल हैं। ये जातियां अब तक अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग पार्टियां का समर्थन कर रही हैं। उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह यादव, बिहार में लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बनाने से लेकर नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाने तक में ओबीसी की अहम भूमिका रही है। ओबीसी का उभार देश आजाद होने के बाद एससी और एसटी को 15% और 7.5% का आरक्षण दिया गया, लेकिन हजारों ऐसी जातियां थीं जो उस वक्त पिछड़ी होने के बावजूद भी छूट गईं। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में सेंटर फॉर पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर नरेंद्र कुमार बताते हैं कि आज़ादी से पहले ही बैकवर्ड क्लास का मूवमेंट शुरू हो गया था। वे कहते हैं, उस वक्त उत्तर भारत के मुकाबले बैकवर्ड क्लास का मूवमेंट दक्षिण भारत में कहीं ज्यादा था। वहां रामास्वामी नायकर, महात्मा फूले, साहूजी महाराज की एक लेगेसी थी, जिसकी वजह से ओबीसी की अहमियत की शुरुआत हुई। उन्होंने कहा, जब भारत आजाद हुआ तो छुआछूत एक बड़ा फैक्टर था, जिसे एससी एसटी को आरक्षण देकर एड्रेस करने की कोशिश की गई, लेकिन बैकवर्ड का जो मुद्दा था वह नीचे दब गया क्योंकि कांग्रेस की इसमें कुछ खास दिलचस्पी नहीं थी। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the Khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.